फिल्म मनिकर निका से बॉलिवुड अक्ट्रिस कंगना रनौत का फर्स्ट लुक रिवील कर दिया गया है इन तस्वीरों में आप कंगना रनौत को पहली बार जहासी की रानी की किरदार में देख सकते हैं इन तस्वीरों को जैपुर में शूटिंग सेट पर क्लिक किया गया है कंगना को आप इन तस्वीरों में तलवार उठाए और सची महरानी की तरह देख सकते हैं उनका ये सफेद और गोल्डन लुक वाकई हैरान कर देने वाला है उन्होंने सिर पर सफेद रंग का साफा पहना है और शानदाज जूरी भी फिल्म की शूटिंग इन दिनों जैपुर के आमेर केले में चल रही है ये पहली बार है जब फिल्म से उनका रानी लक्षमी बाई का किरदार सामने आया है ये एक बायोग्रिफिकल ड्रामा फिल्म है जिसे रानी लक्षमी बाई की कहानी के आधार पर बनाया जा रहा है लेखक विजेंद्र प्रसाद ने हाल ही में ये खुलासा किया था कि फिल्म की सबसे ज्यादा खास बात होगी इसमें दिखाए गई युद और मारधार वाले सीन मालूम हों कि सिपहले विजेंद्र, बाहुबली और बद्रंगी भाई जान जैसी फिल्मों के लिए कहानी लिख चुके है और इसलिए दर्शकों को इस फिल्म से भी खासी उम्मीदे है फिल्म में कंगना रनौत के अलावा आक्ट्रिस अंकिता लोखंडे भी नदर आएंगी जो की फिल्म में जहलकारी बाई की भूमे करने भाएंगी जहलकारी बाई वो योधा थी जिन्होंने राणी लक्षमी बाई के बॉड़ी डबल के तौट पर ब्रिटिश सेना से जंग लड़ी थी गौर तलब है कि कंगना रनौत की पीरिड फिल्म मनी करनिका का जब से एलान हुआ है कंगना के फांस को उनके लुक कब बेस सबली से इंतजार था अभी विडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटीन ड्यूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई